तो दोस्तों, हमारी वायुसेना के Tejas M K one A fighter jet को लेकर के एक काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट न्यूज़ सामने निकल करके आई है। और जैसा कि आप सभी लोगों को याद होगा कि ये जो फाइटर जेट है ये अभी के लिए हमारी वायुसेना केवल 40 की संख्या में इस्तेमाल करती है, लेकिन भविष्य में इसके जो नंबर है ये काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए, जिसमें हमारी वायुसेना पहले से 83 तेजस Mk1a स्टैंडर्ड के जो फाइटर जेट है इनको ऑर्डर कर चुकी है। इसके अलावा 50 और एडिशनल तेजस फाइटर जेट के लिए हमारी जो एच है वो यहाँ पर कोशिश कर रही है कि एक और जो बड़ा ऑर्डर है वो हमारी वायुसेना के द्वारा एच को प्लेस कर दिया जाए, जिससे कि overall Tejas M K one A fighter jet का जो नंबर है ये 170 के आसपास चला जाए। तो यहाँ पर क्या हमारी वायुसेना इस फाइटर जेट को और ज़्यादा बड़े नंबर के अंदर प्रोक्योर करेगी या फिर नहीं, तो ये जाहिर सी बात है इसकी कैपेबिलिटीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एच ने भी इसकी जो कैपेबिलिटीज़ है उनको काफ़ी ज़्यादा बढ़ाने का काम किया है और इसी में अब हमारी एच के द्वारा एक और बड़ी प्रोग्रेस यहाँ पर की गई है। साथ ही साथ यहाँ पर यह बात भी क्लियर हो जाती है कि पर्दे के पीछे जो डेवलपमेंट है वो होती रहती है। इनमें से काफ़ी सारी ऐसी बातें हैं जो कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन और साथ में हमारी सरकार के द्वारा पब्लिक डोमेन में शेयर नहीं की जाती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पीछे यहाँ पर कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जा करके जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हमारी एच के जो टेस्ट पायलट है, जिसे हम सब सर हर्षवर्धन ठाकुर जी के नाम से जानते हैं, तो इन्होंने ट्विटर के ऊपर एक इमेज को शेयर किया जिसे आप सभी लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं और इस इमेज का जो क्रेडिट है वो इनके रिस्पेक्टिव ऑनर को जाता है। तो यहाँ पर आप सभी लोग क्लियरली हमारी जो अस्त्रा Mk1 मिसाइल है इसका integration Tejas M K one A fighter jet के ऊपर देख सकते हैं, जहां पर ये कोई डमी वेरिएंट नहीं है, बल्कि ये जो मिसाइल है ये हमारी वायुसेना के स्टैंडर्ड की मिसाइल है। यानी कि अब हमारा जो Tejas M K one A fighter jet है ये ऑफिशियली 110 किलोमीटर की जो B V R Astra M K one missile है इसको फायर करने में कैपेबल हो चुका है। तो डेफिनेटली ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी कैपेबिलिटी है और इसका आइडिया आप यहीं से लगा सकते हैं कि बी वी आर कैपेबिलिटी में हमारा जो Tejas M K one A fighter jet है ये एक सेकेंडरी फाइटर जेट बन चुका है, क्योंकि अगर आप फ्रंट लाइन फाइटर जेट को देखते हैं तो उसमें आप सभी लोगों को S U thirty M K I और साथ में राफेल दिखाई देंगे, जो कि अस्त्रा Mk1 और साथ में मीटियोर के साथ में बी वी आर कैपेबिलिटीज़ की जो मिसाइलें हैं इनको यहाँ पर रखते हैं। वहीं पर इनके बाद में अब ये जो पंच है ये हमारी वायुसेना के Tejas M K one A fighter jet को भी मिल चुका है, जहां पर ये भी एक 110 किलोमीटर की जो अस्त्रा Mk1 मिसाइल है उसको फायर करने में कैपेबल होगा। साथ ही साथ यहाँ पर जो हमारे 83 Tejas M K one A fighter jet है तो 6 महीनों के अंदर इनकी जो डिलीवरी है वो भी हमारी एच के द्वारा शुरू कर दी जाएगी, जहाँ पर इसके अंदर पहले से जो उत्तम ए ई एस आर रडार है उसका इंटीग्रेशन भी हो चुका है, जहां पर पहले ये प्लान था कि 700 टी आर मॉड्यूल वाला जो उत्तम ए ई एस आर रडार है वो यहाँ पर Tejas M K one A fighter jet के अंदर लगाया जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अब जो प्रोडक्शन स्टैंडर्ड का उत्तम ए ई एस आर डार होगा तो वहाँ पर हो सकता है कि आप सभी लोगों को 900 के आसपास जो टी आर मॉड्यूल्स हैं वे दिखाई दे। अगर आप राफेल के भी R B E two A E S R डार की बात करते हैं तो वहाँ पर ऑफिशियली 938 के आसपास जो टी आर मॉड्यूल्स हैं वे आप सभी लोगों को दिखाई देंगे। तो अगर हमारा Tejas M K one A fighter jet छोटे साइज़ के बावजूद भी 900 टी आर मॉड्यूल्स के साथ में आता है तो ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा बड़ी बात होगी। इसी के साथ में एक एडवांस सेल्फ प्रोटेक्शन जैमर जो कि gallium nitride based A E S R T R modules को इस्तेमाल करता है तो उसका भी इंटीग्रेशन हमारे Tejas M K one A fighter jet के ऊपर हो चुका है। उत्तम ए ई एस आर डार भी यहाँ पर लग चुका है और इसी के साथ में जो B V R Astra M K one missile है इसका इंटीग्रेशन भी हो चुका है। साथ ही साथ यहाँ पर राफेल से फायर होने वाली जो हैमर मिसाइल्स है तो इनका भी जो इंटीग्रेशन है वो पहले से हमारे Tejas M K one A fighter jet के ऊपर हो चुका है। यानी कि यहाँ पर अब हमारे Tejas M K one A fighter jet का जो वेपन पैकेज है वो आप सभी लोगों को इसकी कैटेगरी में किसी और फाइटर जेट के अंदर नहीं दिखाई देगा। जो तेजस Mk1a अपने वेपन पैकेज के साथ में ऑफर करता है, ना तो ये एफ ए फिफ्टी कर सकता है और ना ही हरजेट कर सकता है और ना ही जो जे एफ सेवनटीन जैसे बाकी लाइट वेट कैटेगरी के फाइटर जेट हैं वे यहाँ पर कर सकते हैं। इस प्रकार का जो वेपन पैकेज है जिसमें आप सभी लोगों को इंडियन, रशियन, अमेरिकन और फ्रेंच वेपन्स दिखाई देते हैं, ये केवल हमारे Tejas M K one A fighter jet के साथ में ही आप सभी लोगों को दिखाई देगा। और इसका कहीं ना कहीं जो हमको फ़ायदा है वो इसके एक्सपोर्ट पोटेंशियल में भी आने वाले समय में डेफिनेटली दिखाई देगा। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद में अब आप सबको क्या लगता है comment सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।